अगर आप नाश्ते के लिए कुछ जल्दी से बनाना चाहते हैं तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। इसको बनने में केवल 5 मिनट लगता है। तो सबसे पहले इसको बनाने के लिए मैंने लिए है ये उबले हुए आलू। मैं ज़्यादा क्वांटिटी में नाश्ता बना रही हूँ तो आलू की क्वांटिटी मैंने ज़्यादा ली है। ये लगभग आधा किलो है और इनको छील के एक प्लेट में रख लिया है। छीलने के बाद मसाला तैयार करेंगे। एक बाउल में डालेंगे हम अमचूर पाउडर, गरम मसाला, साथ ही साथ इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च। सारे मसालों को हमें आपस में अच्छे से मिलाते हुए मिक्स कर लेना है। मसाला बनने के बाद एक कढ़ाई में डालेंगे 4 चम्मच तेल। तेल को गर्म करेंगे। तेल गर्म होने के बाद इसमें मैंने डाला है जीरा। जीरा अच्छे से भुन गया है तो इसमें मसाला डाल देते हैं। साथ ही साथ थोड़ा सा पानी डालेंगे। पानी डालने से मसाला जलेगा नहीं और अच्छे से भुन जाएगा। और इसको हम चलाते हुए 2 से 3 मिनट तक अच्छे से भूनेंगे। मसाला यहाँ पर हमारा 2 मिनट में अच्छे से भुन गया है। इसमें डाल दूंगी मैं उबले हुए आलू। आलूओं को हम ऐसे हाथों से क्रश करके डालेंगे। आप चाहे तो कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं। डालेंगे स्वाद के हिसाब से नमक। आलूओं को हमें मसाले में अच्छे से मिलाते हुए मिक्स कर लेना है और तैयार कर लेनी है super tasty super delicious stuffing. इस स्टफिंग को बनाकर आप फ्रिज में रख सकते हैं और सुबह-सुबह अपने बच्चों को इस नाश्ते को बना के दे सकते हैं। स्टफिंग बनने के बाद डाल दिया मैंने हरा धनिया। अब मैंने लिए हैं ये 4 ब्रेड। मैं वाइट ब्रेड ले रही हूँ, आप चाहे तो ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं। ब्रेड के ऊपर हम ऐसे तैयार की हुई स्टफिंग को अच्छे से फैला देंगे। तो हमें चारों ब्रेड पे नहीं फैलाना है, 2 ब्रेड पे इससे स्टफिंग फैलानी है। स्टफिंग फैलाने के बाद अब मैंने रख दी है ये कटी हुई प्याज, कटा हुआ टमाटर और कटी हुई शिमला मिर्च। तो दोनों ब्रेड पे हमें ऐसे ही शिमला मिर्च, प्याज, टमाटर को रख देना है और दूसरे ब्रेड से इसको कवर कर देना है। कवर करने के बाद इसके ऊपर की तरफ हम बटर अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। बटर स्प्रेड करने के बाद मैंने पैन को पहले से ही गर्म होने के लिए रखा है। ये मैं ग्रिलर ले रही हूँ, आप नॉर्मल तवा भी ले सकते हैं। ऊपर से हम फिर से एक बार और बटर लगा देंगे दूसरी तरफ। और अब हमें बटर लगाने के बाद इसको उलटते पलटते हुए, दबाते हुए अच्छे से सेक लेना है। इसको हमें तब तक सेकना है जब तक ये जो नाश्ता है अच्छे से क्रिस्पी ना हो जाए और ऊपर से इसका जो कलर है वो चेंज ना हो जाए। तो बीच-बीच में हम 2 से 3 बार ऐसे पलट देंगे। पलटने के बाद हमारा सुपर टेस्टी नाश्ता बनके तैयार हो गया है। इसको निकाल कर मैं रख लूँगी और इसी तरीके से और नाश्ता बना के मैं रख लेती हूँ। यहाँ पर हमारा हो गया है सुपर टेस्टी नाश्ता बनके तैयार। इसके करूँगी मैं 2 बराबर बराबर भाग। भाग करने के बाद इसको आप ऐसे ही टमाटो केचप या फिर हरी चटनी के साथ खा सकते हैं, या फिर आप क्या कीजिए, इसको पहले ऐसे बटर लगा दीजिए और फिर कर लीजिए इसके 4 बराबर भाग और डालिए इसके ऊपर कोई भी नमकीन। मैं डाल रही हूँ इसके ऊपर आलू भुजिया और जा रही हूँ इसको खाने के लिए हरी चटनी के साथ। आज का आइडिया पसंद आए तो कमेंट करके बताना। मिलेंगे अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो। नमस्ते।